तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung की जो Samsung की नोट्स ऐप है उसके अंदर नया अपडेट आया है और नए फीचर को वहां पर ऐड कर दिया गया है। दोस्तों Samsung Notes में नए तीन फीचर को ऐड कर दिया गया है। दोस्तों ये फीचर क्या है, कैसे यूज़ करेंगे, कहाँ मिलेंगे दोस्तों, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों इसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जाना है आपको अपने गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर आपको Samsung Notes को अपडेट कर लेना है, फुली आपको उसको अपडेट कर लेना है। आप देखेंगे यहाँ पर आपको तीन नए फीचर दिख रहे होंगे। तो ये तीन नए फीचर क्या है, कैसे यूज़ करना है, तो अभी आपको आगे बताने वाला हूँ। तो उसको कर लेना है अपडेट। अपडेट करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले सारी चीज़ें आपकी ओपन हो जाएगी। ओपन करने के बाद जब आप इसको यहाँ से न्यू पे क्लिक करेंगे तो ये न्यू विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहला जो फीचर है वो है हाईलाइट को लेके। आप देखेंगे यहाँ पर अगर आप ड्राइंग पे जाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे हाईलाइट, यहाँ पर आपको ये ट्रांसपेरेंसी का नया ऑप्शन मिल रहा है जो कि पहले नहीं आता था। अब आपको यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन मिल रहा है, पहले ये ऑप्शन नहीं आता था। मैं आपको पुराने वाले Samsung Notes का स्क्रीनशॉट लगा के बगल में दिखा रहा हूँ। तो पहले ये सिंपल यही वाला ऑप्शन आता था इसकी स्टैंड का। अब आपको यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी का नया ऑप्शन दे दिया गया है। आप अपने हिसाब से उसको मेंटेन कर सकते हैं, कितनी उसकी ट्रांसपेरेंसी रहे, कितना ज़्यादा वो आगे रहे या पीछे रहे। तो ये तो हो गया सबसे पहला फीचर दोस्तों। जो नया दूसरा जो फीचर है उसके लिए दोस्तों क्या करना है आपको, यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर कोई भी फ़ोटो को आपको इंपोर्ट करना है। तो उसके लिए आपको अटैचमेंट में जाना है। अटैचमेंट में जाने के बाद आपको जाना है इमेज में। इमेज में जाने के बाद आपको अपनी गैलरी कहीं भी जाके कोई से भी एक फ़ोटो को अपनी यहाँ पर पिक कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर अपनी एक फ़ोटो कहीं की भी पिक कर लेता हूँ। तो ये मैंने अपनी यहाँ से फ़ोटो को यहाँ पर पिक कर लिया। दोस्तों ये मेरी फ़ोटो आ चुकी है। अब यहाँ पर आप इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं, सिंपली आप यहाँ पर एडजस्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो नया फीचर ये है दोस्तों, पहले क्या होता था, अगर आप यहाँ पर कुछ लिखना चाहते हैं, अब मैं इसको यहाँ से हटा के टेक्स्ट पे आ जाऊँ। यहाँ पर अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं, हाय हाय लिख के बाद अगर आप एंटर भी मारते हैं तो वो बीच में नहीं लिखा जाता, मतलब फ़ोटो वहाँ से नहीं ट्रैक होती, फ़ोटो वहीं की वहीं रहेगी, फ़ोटो नीचे नहीं आती। आप देख रहे हैं फ़ोटो वहीं की वहीं है। अब आपको एक ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स जो दिख रहे हैं, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल रहा है सेकंड नंबर पे एंकर टू टेक्स्ट का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। अब क्या होगा दोस्तों, अब अगर आप कोई टाइप भी कर रहे होंगे, जैसे आप एम एस वर्ड पे लिखते हैं, सेम उसी तरह यहाँ पर वर्क होगा। आप देख रहे हैं यहाँ पर अब एंटर भी होने लगा है। अगर मैं माइनस भी करूँगा तो ऊपर नीचे होने लगा है, जो कि पहले नहीं हो रहा था। पहले आपकी कोई भी इमेज मूवमेंट नहीं कर रही थी। अगर आप यहाँ से उसको माइनस भी करेंगे तो ये भी डिलीट हो जाएगी, जो कि बहुत शानदार फीचर है। आगने वाले टाइम पे जो एम एस वर्ड में जो ये फीचर दिया गया था, अब आपको यहाँ पर Samsung Note में मिल रहा है। पहले क्या होता था, अगर आप यहाँ पर कितनी बार भी एंटर मारेंगे ना, वो बार बार नीचे जाएगी। सिंपली आपको एंकर टू टेक्स्ट पे उसको कन्वर्ट कर लेना है, जो कि बहुत शानदार फीचर है।
दोस्तों जो लास्ट फीचर है उसके लिए मैं अगर आपको बैक लेके आऊँगा, यहाँ पर आप देखेंगे जितने भी आपके जो पुराने आपने नोट्स बना के रखे हैं, जो सबका साइज़ है फ्रेम का बिल्कुल सेम आ रहा है, कोई भी डिफरेंट नहीं आ रहा। आप देख रहे होंगे पहले क्या होता था, ये ऊपर नीचे आते थे, जैसा आपने डेटा डाला उसके हिसाब से ये साइज़ एडजस्ट होता था, बट अब ये पूरा आपको लेआउट बिल्कुल सेम दिखेगा, सबके हाइट वेट सबकी आपको बिल्कुल सेम दिखेगी, जो कि पहले नहीं आता था। तो थर्ड अपडेट ये है दोस्तों, ये लेटेस्ट अपडेट आए थे तीन या बोल सकते हैं तीन नए फीचर को ऐड किया गया था Samsung Notes में, जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।